Hi everyone, this is Gunjan and I welcome you all to this YouTube channel. So how are you all doing? कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने तयारी बिलकुल ही बढ़ी आसे कर रहे होंगे. अब रिसेंटी आपकी SSC MTS की आंसर की आउट हुई है. I hope आप सभी ने चेक किया होगा. उसका एक पेपर हम यहाँ पर डिसकस करने चाह रहे हैं. जैसे examination hall में आपने यह सवाल किये होंगे. ज़र देखो, आप already, अगर आप pressure है, तो definitely आपके लिए beneficial होने वाला है. अगर attempt भी किया है आपने यह paper, तो भी आप देखोगे कि कि आपके exam अब तो सही है. Otherwise, आपका अगर कोई question आप यहाँ से check करना चाहते हो, तो वो भी कर सकते हो. 39, 2024 में आपका यह first shift में पूछा गया paper था. चलो, फटा-फट से discuss करेंगे इसे, paper है, paper की तरह करेंगे, या उस time पर आपके दिमाग में चीज़ें आनी चाहिए, एकदम उस order में हम जाएंगे. तो देखो, सबसे पहला सवाल आपका, उसने क्या किया है, आपको plus और minus को interchange कराया है, और multiply और divide को interchange कराया है. क्या करोगे, सबसे पहले आपने देखा, अच्छा मैं सबसे पहले क्या चेक कर ले हम, हम सबसे पहले चेक कर लेते हैं, unit is it. 3 है, 6 है, 0 है, 6 है, 6 है, 6 बिलकुल 2 जगे दिख रहा है, बट difference काफी जादा है, 86, 130 है, तो थोड़ा से elimination की तरफ definitely जाओगे, उसने क्या किया है, आपका plus और minus को interchange क्या है, minus की जगे आएगा, आपका plus, plus की जगे आएगा, minus, उसके बाद आपको बिलकुल पता है, पहले यह पर क्या होने वाला है, multiply होने वाला है, और यहाँ पर होने वाला है, आपका divide, clear, तो 60 को divide करोगे, 12 से क्या value मिलेगी, 5 मिलेगी, यह बिलकुल minus का है, आपको पता है, यहाँ पर क्या है, plus 24 है, बतलब overall value क्या आएगी, plus ही आएगी, 39 into 3 plus 24, minus तो सिर्फ 5 ही हो रहा है, ठीक है तो आपको पता है, सिर्फ यहाँ अगर हम unit digit लिखते है, अपना 4, हमें पता है, 40 मान लो इसे, 40 into 3 मानोगे, 120 तक तो कम से कम value होई गई हमारी, 120 में भी कुछ plus होना है, तो इतना confirm है, कभी भी value 86 तो नहीं आएगी, अगर हमें 2 unit digit क्योंकि same दिख रहे थे, इसलिए, ठीक है उसके बाद हमें पता है, हम unit digit से से खतम करेंगे, तो 9 into 3 कितना होता है, बिल्कुल 27 होता है, unit digit मिलेगी आपको 7, तो 7 plus 4 कितना हो गया, 7 plus 4 हो गया, 11, 11 minus कितना होना है, 5 होना है, 11 minus 5 करोगी, unit digit क्या मिलेगी, बिल्कुल आपको 6 मिलेगी, पता है, 86 नहीं हो सकता, क्योंकि ये value बड़ी है, 136 आपका answer होगा, starting से ये चीज़ आपको समझाई जा रही है, लगातार समझाई जा रही है, कि elimination करना है, सवाल को जल्दी करना है, ठीक है, अगला सवाल, in a certain code language, I swim fast का code दे रखा है, may I go का code दे रखा है, उसने बोला है, बताओ, I का code क्या होगा, I, सबसे प और चीज़ common है, नहीं, swim fast first में है, आपको दूसरे में दिख रहा है, may I go, मतलब दौनों में सिर्फ एक ही चीज़ common है, तो code भी वही एक common होगा दौनों में, तो अब आओगे फटाफट से code देखोगे, आपको पता है, C, P, L, K, B, S, और दूसरा है, A, P, S, B, L, K, दो बिल्कुल आपका L, K, होगा, यह चीज़ में आपको समझा रही हूँ, तो समय लग रहा है, आपको फटाफट पर आप देखोगे, common है, ना, फूडों से, दौनों में एक code common मिला, और सवाल ख़ता है, अगला सवाल, 7 persons are sitting around a circular table, facing center, जब वो center face कर रहे हैं, हम बनाएंगे इ ठीक है, already, जो आपका basic session था, उस पे भी यह चीज़ हम बिसकस कर चुके है, ठीक है, अपना sitting वाला basic देखो, basic देखो, mostly cover हुए है, आपके यहां पे, तो definitely जाके basic sessions थेख लिया करो, ठीक है, उसमें बोला है, A is sitting second to the right of E, A second to the right में है, किस के, second to the right में है, E के, ठीक है, फिर में बोला है, only one person is sitting between D and A, D और E के बीच में एक इनसान बैठता है, हमें पता है, A और E, left में जब एक इनसान है, तो A के right में ही आपाएगा D, तो कि एक person छोड़के left में तो E बैठा है, तो right में आपका D आ जाएगा, ठीक है, D is sitting third to the right of G, बैठा है, D third to the right में है, G के मतलब दो person छोड़के, G के right में भी बैठा होगा, ये चीज़ बिल्कुल clearly, click होनी चाहिए, इसमें समय नहीं लगना चाहिए, फिर उसमें बोला, F is an immediate neighbor of P, F neighbor है B का, इसका neighbor है F, F, B के साथ बैठता है, right में या left में, यह हमें उतने हैं, यहाँ पे सवाल हो गया, खतम, कितने लो गोर बैठे है, फिर आपको पता है, G के right में दो इनसान छोड़के B आएगा, तो क्या करना है, क्या 3-4 situation मनानी है, क्या बिल्कुल नहीं, आपको पता है, यहाँ पे G को बिठा सकते हो, G दो छोड़के, यहाँ पे तो D बैठा है, मतलब इस जगे पे नहीं आ सकता, फिर आ अगली position पे आते हैं, यहाँ पे बिठा होगे, तो G एक दो छोड़के, यहाँ पे B तो आजाएगा, पर B के साथ F के लिए तो कोई जगे खाली ही नहीं है, और यहाँ पे जाओगे, तो G के right में दो छोड़के, अल्रेडी A बैठा हुआ है, तो नहीं आ सकता, एक ही जगे जहाँ पे G बैठ सकता है, वो है आपकी यह, और G दो छोड़के आपका यहाँ B आ गया, आपको पता है B के साथ F बैठेगा, तो right में तो E बैठा है, left में एक ही जगे खाली है, जहाँ पे F बैठेगा, उसमें बोला है, how many persons are sitting between D and E, D और E के बीच में कितने लोग बैठते तो D और E आपको कहां दिख रहा है, clearly यहाँ दिख रहा है E, यहाँ पर दिख रहा है D, पर उसमें situation दी है, कहां से count करना है, जब आप E के left में जाओगे, तो E कहां दिखाई दे रहा है, E यहाँ है, E का right बिलकुल यह है, left यह है, line है, line नहीं है, यह circle है, तो left में जाओग है examination की तरह कर रहे है, basic से अगर आप सीखना चाहते हैं, तो बिलकुल दिख्षित सर एप पर जाकर आप सीख सकते हैं, otherwise यहाँ पर भी courses, जो आप जाओगे, basic session आपको YouTube पर फी, free of cost मिले, अगर आप एकदम type wise, जो recent year questions हो है, वहाँ से सीखना चाहते हैं, तो आप दिख्षि इशा रखा है, पहले A आ रहा है, तो सबसे पहले A की ही mirror image दिखेगी, यहाँ पर दिखा आपको 1, वो भी उल्टा, गलत हो गया, यहाँ पर भी 1 दिखा, हो गया, गलत, दो जगे बिलकुल आपको A दिखाई दे रहा है, पर A की mirror image दिखेगी, मतलब सीधा-सीधा A रहने की बिलकुल ज़रूरत नहीं है, अगला सवाल और वैसी भी देखो mirror image में, जब A में अगर आपको confusion भी होता है, आपको पता है, पहले जो शीशे के सामने है, वो चीज़ सबसे पहले है, तो जब शीशा यहाँ पर है, तो हमें बिलकुल पता है, इतनी दूरी पर यह सबसे चीज़े बनें गया, clear है, तो यह आपको बिलकुल B में दिखाई दे रहा था, अगले सवाल पर आते हैं, चलो, बताओ जल्दी से pause करो, try करो, जल्दी से बताओ इसका answer क्या होगा, उसने आपको क्या किया है, इन का code दे रखा है, अब देखो वापस उसने बोला, ब आपने देखा, neat में भी N आ रहा है, और आपने देखा, wing में भी N आ रहा है, N दौनों में common है, तो code में भी दो जगे हमें N का code मिलेगा, जो common होगा, वही answer होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर W, I, G, बिलकुल भी neat में नहीं है, तिर्फ एक ही चीज़ common है, वो है आपका N, परटाफर से code पर आओ, 2618, 3469, क्या चीज़ दौनों में common है, बिलकुल हमें 6 दौनों जगे दिखाई दे रहा है, तो 6 इसका code है, बिलकुल आपका N का code है, ठीक है, ऐसे होते हैं इस सवाल, अगला सवाल, देखो, again बहुत लंबी सी language है, language से हमें कुछ खास देना नहीं हो जो relation आपको यहां पर दे रखा है, तो यहां दोनों ही case में सबसे पहले आप क्या देखोगे, 35 बीच का नंबर बड़ा है, 82 बीच का नंबर बड़ा है, पहली चीज जो आपके दिमार्ग में आएगी, बहु क्या होगी, अच्छा 11 इंटू 4, 44 है, 44 से कुछ कम है हमारा 35, पर यहां पर देखोगे, तो 61 इंटू 1 करोगे, तो 61 मिलेगा, पर इससे तो बड़ा है 82, मतलब multiplication वाली चीज से तो हमारा काम नहीं बन रहा, clear है यह बात, यह बात अगर आपको clear है, तो अगली चीज आपके दिमार्ग में आएगी, कि प्लस करके देख लेते हैं, ठीक है, प्लस करोगे अगर पहले और तीसरे नंबर को 11 प्लस 4 करोगे, कितना मिलेगा, 15 मिलेगा, पर यहां कितना दिख रहा है, 35 दिख रहा है, प्लस 20 हुआ है, A और C को जोड़के 20 जोड़ोगे, तो बीच वाला नंबर आपको मिलेगा, सेम अगर आप यहां देखो, 61 प्लस 1 कर करोगे, मिलेगा बिल्कुल 62 और आपको पता है, बीच में नंबर 82 है, वापस कितना जुड़ा है, 20 जुड़ा है, ठीक है, क्या लॉजिक पॉलो हुआ है, फिर्स और लास नंबर को जोड़ दो, फिर उसमें 20 जोड़ दो, तो आपको बीच वाला नंबर मिल जाएगा, ठी यहां से और answer नहीं मिलता, तो पूरा-पूरा calculate करने की जाएगे, थोड़ा unit digit से eliminate कर लेते हैं, अगर first option answer आपका नहीं होता तो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, cake का code उसने आपको दे रखा है, gold का code उसने आपको दे रखा है, position values आपको बिल्कुल याद है, ऐसा हम expect करूँग है, minus 2 हुआ है, यह same चीज आगे भी लगी है, क्या, क्योंकि cross check करना ज़रूरी है, आपने देखा, g का 7 है, e का 5 है, वापस minus 2 हुआ, तो यह चीज हमें पता चल गई, फिर 1 है, 3 दिख रहा है, कितना हुआ है, plus 2 हुआ है, same चीज 15 है, 17 दिख रहा है, plus 2 हुआ, आगे गए 11 है, 9 दिखाई दे रहा है, k की जगे 9 दिखाई दे रहा है, तो वापस minus 2 हुआ, और आपने आगे देखा, 5 प्लस 2 बिल्कुल आपको 7 दिख रहा है, minus 2, plus 2, minus 2, plus 2 की सीरीज आपकी चल रही है, उसने आपसे बोला है, कि बताओ wire का code क्या आएगा, सबसे पहले आप देखो, अंतर कहां कहां पे है, यहां पर 2 जगे G दिख रहा है, यहां पर K, P, G, K, last में हमें पता है क्या करना है, wire में हमें क्या पता है, wire में हमें पता है, last में हमें plus 2 करना है, ठीक है, 5 plus 2 कितना होता है, 7 होता है, यहां से ही question का था, ठीक है, आपका बिल्कुल B is the right answer, क्योंकि last म में देखना है तो भी बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा अगले सवाल पर आते हैं सिरीज का सवाल है पॉस करो जल्दी से बताओ इस पांसर जब भी आपका पांच वाला कीस है ठीक है आपने देखा एक दो तीन चार फिफ्ट वाला जो मिसिंग है वो आपको पता करन है तो आप सिबसे पहले क्या देखोगे ऐसे कोश्चन में कि आपने देखा फॉर्स्ट और सेकेंड में क्या लौजिक फॉलो हुआ है यह जब आप सेकेंड पर जा रहे हो आपने क्या देखा अच्छा यहां पर क्या है यहां पर जो सी है वह अपनी पहले वाली पोजिशन पर आ गया है ठीक है यहीं चीज़ देखी क्या यह सेम चीज़ आपकी 3rd से 4th जाने में follow हो रही है अगर जो logic आपका 1st से 2nd जाने में follow हो रहा है तो यहाँ पर आपने देखा 1st में बिलकुल C के यह दोनों थे यह बिलकुल आपके यहाँ पर shift हुए अपनी next next position पर सेम आपने देखा यहाँ पर क्या था बिलकुल P और K था और बिलकुल P और K यहाँ पर आ गया है तो चो लॉजिक आपका 1st से 2nd जाने में follow हुआ सेम लॉजिक आपका 3rd से 4th तक जाने में follow हुआ है ऐसे cases में क्या होता है कि जो logic आपका तो भी logic आपका 2nd से 3rd जाने में follow हुआ है 2nd से 3rd में जो logic follow होगा वही सेम लॉजिक आपका किस में follow होगा 4th to 5th में ठीक है सेम लॉजिक का आपका follow होगा 4th से जब आ 5th पे जाओगे तब ही आपको यहां पर जो value आएगी वो आपको पता चल जाएगा missing वाली चीज आपको पता जल जाए ठीक है यह कब होता है यह सिर्फ तभी होता है जब आपका 1st to 2nd जो logic follow है सेम अगर आपका 3rd to 4th repeat हो रहा है तभी ठीक है तो आपने क्या देखा 3rd से 4th में क्या हुआ है 3rd से 4th में बिल्कुल अब थोड़ा elimination की तरफ जाओ वापस पूरा नहीं पता करना आपको पता है अच्छा ठीक है यहाँ पर क्या हुआ C कहा था बिल्कुल corner में था कहा पहुँच गया बिल्कुल आपको दिखाई दे रहा है diagonally पहुँच गया है तो यहाँ पर क्या है P है तो इस corner में आपको बिल्कुल P दिखना चाहिए कहा दिख रहा है यह option cancel हो गया यह option भी आपका cancel हो गया अब देखो first और third में अंतर क्या है तो बस वो वाला निकालो position और question को खतम करो आपको दिखाई दे रहा है उपर अगर ह element आया कैसे है आप बस यह देखो कि यहाँ पर Z आया है Z यहाँ पर कहाँ पर था बिल्कुल अपनी right position से अगली position पर वो shift हुआ ठीक है तो सेम यहाँ पर देखो कौन है C है C ही तो shift हो के बीच में आएगा क्योंकि हमें पता है यह और यह same logic हमारा follow करेंगे तो बीच में एक third to fourth आपका अगर follow होता है तो जो logic आपका second to third तक जाने में लगेगा वही सेम आपका fourth to fifth जाने में लगता है ठीक है और ऐसी questions भी आप थोड़ा elimination से करें ठीक है ऐसा नहीं कि पूरा-पूरा solve करना यहाँ से ही दो element निकालके ही आपका सवाल खतम हो जाएगा बहुत सारे element देखके घपराना नहीं है clear बढ़े अंगले सवाल पर देखो क्या दिया है यहाँ पर यह है क्लियर लिया पसे logism का question फटा फट करेंगे कुछ चिकन आपके हैन है ऐसे बनाओगे कुछ चिकन आपके हैन है ठीक है फिर उसने बोला एक भी हैन आपका एग नहीं है तो एक हैन आपका एग नहीं होगा बन गई यह चीज उसने क्या बोला है पहला conclusion no chicken is an egg एक भी जो चिकन है न वो एग नहीं होगा यह बात बिल्कुल क्या हो जाएगी गलत हो जाएगी क्यों यह वाला हिस्सा नहीं जा सकता जो चिकन और हैन में common हिस्सा है वो नहीं जाएगा पर बाकी बिल्कुल जा सकता है इस हिस्से पर कोई पाबंदी नहीं है all hen are chicken सारे ही जो hen है वो chicken है बिल्कुल नहीं कुछ hen हमारे chicken है सारे नहीं है क्या हो जाएगा neither nor ना पहला कथन सही है ना दूसरा अगले सवाल पर आओगे वापस सीरीज वाला question यहां पर भी देखो यहां हमें पतर चल रहा है इन ही position पर आपके element खूम रहे है अगर आप देखो आपको दिखाई दे रहा है same 5 है तो आपको दिखाई दे रहा है यह कहां है बिल्कुल आपका left corner पर कहां गया है बिल्कुल अपनी अगली position पर तेम अगर आपने 3rd से 4th में देखा यह भी बिल्कुल या तो आप 1 से 2 में जैसे जा रहे हो जैसे ही आप 3 से 4 में जा रहे हो तो आप अपने पिछले सवाल की तरह इसको कर सकते हो otherwise इसे directly भी कर सकते हो आपको क्या दिखाई दे रहा है सिर्फ जो shift हो रहा है वो क्या हो रहा है अगली अगली position में clockwise हो रहा है दोनों से ही आंसर बिल्कुल सेम आने वाला है क्योंकि logic बिल्कुल सेम लग रहा है आपको दिखाई दे रहा है एक ही position में कोई बदलाव नहीं है सिर्फ जो change हो रहा है वो इन तीनों में ही हो रहा है और कैसे हो रहा है बिल्कुल clockwise वो अपनी अगली अगली position पर shift हो रहे है अल्रेडी आपने देखा ये जो series है न ये जो यहाँ पर थी जो यहाँ पर थी वो अल्रेडी यहाँ पर वापस आपकी repeat हो गए ये one dash ही तो है सेम आपके सारे element भूम फिर के अपनी ही जगे आ गए तो यहाँ पर जो है वो बिल्कुल आपका वापस repeat होके यहाँ पर आ जाएगा second वाली series यहाँ पर repeat होगी क्योंकि इनका क्या हुआ है वापस repetition सेम यहाँ पर जो element है वही element यहाँ पर आ चुके क्योंकि तीन ही element है उन्हें clock पर इस गुम आओगे तो वापस अपनी position पर आ जाएगे इसी भी तरीकी से कर लो answer same ही आएगा हमें पता है यही series repeat होगी कहाँ दिखाई दे रही है clearly आपको यह B option में दिखाई दे रहा है तो B is the side answer ठीक है बड़े अगले सवाल पर देखो 7 person 7 people are sitting around a circular table facing center circle में बैटे है center pace कर रहे है C is sitting to the immediate right of E C तुरंट दाई में बैठता है किसके? C तुरंट दाई में बैठता है E के ठीक है D is sitting third to the left of C D third to the left में है किसके? So first to the left, second to the left बिल्कुल third to the left में आ गया D इसके? C के A is the immediate neighbor of B, C A neighbor है किसका? A neighbor है देखो B और C का अब आपको पता है A अगर पडोसी है B और C दौनों का तो यहां पे तो C का एक पडोसी तो E है एक पडोसी E है तो दूसरा पडोसी जो A है वो यहीं पे आएगा और A के साथ बिल्कुल हमारा B बैठा हुआ है क्योंकि A के दो पडोसी है कितने लोगों के 3 और 3-6 लोग आपके complete हो चुके है फिर उसने बोला है F is not immediate neighbor of E जो साथवा है उसे भी बना लो उसने बोला है F पडोसी नहीं है E का मतलब F यहां नहीं आएगा F के लिए सिर्फ A की जगे खाली है वो यहां पर बैठ जाएगा जो A के इंसान बचाए वो बिलकुल यहां पर D और E के बीच में जो खाली जगे है वहां पर आएगा फिर उसने आप से क्या बोला है What is the position of G with respect to A D की position क्या है G कहा आएगा सबसे पहले जो जगे खाली है वहां जी बैठ जाएगा A के respect में क्या है A, A first to the left, second to the left बिलकुल third to the left में है G, कहां दिखाई दे रहा है B में दिखाई दे रहा है क्यों option अगर नहीं मिलता आपको तो आप right से check कर लेते ठीक है, right से भी वो दे सकता आपको position तो क्या होता First, second, third, fourth to the right होगा अगर left से position नहीं दी होती है तो right से definitely दी होगा चलो, अगला सवाल ठीक हो, 7 related है 30 से 14 related है 100 से बताओ 22 किस से related होगा सबसे पहले आपके दिमाग में क्या क्या चीज़ आएंगी 7 into 4 करोगे 28 मिलेगा प्लस 2 है, पर यहाँ पर 14 into 4 से आप 100 तक तो नहीं बहुँआ ठीक है, दूसरी चीज़ आपको क्या लगेगी, अगर square वाली तरफ से भी गए तो 7 square 49 होता है माइनस कुछ करोगे, तो आपको value मिलेगी, पर 14 square से तो आप काफी जादा आगे पहुँच जाओगे value आपकी directly 196 तक पहुँच ठीक है, तो यह भी logic आपका follow नहीं होगा यहाँ पर अगली चीज़ आपके दिमाग में एगी 7 से 30 तक पहुचना है और 14 से 100 तक, ठीक है तो 7 minus आपको पता है, एक तो वही है 14, 14 से यहाँ पर आपको कही न कही 10 का square दिखाई दे रहा है ठीक है, तो आपको क्या दिखाई दे रहा है 14 minus 4 करेंगे तो बिल्कुल 10 मिलेगा, और 10 का square हमें दिखाई दे रहा है 100 ठीक है, अगर 7 minus 4 करोगे, तो आपको क्या value क्यों मिलेगी? बिल्कुल आपको 3 मिलेगी, पर 3 का square तो नहीं है आपका 30, ठीक है? पर कितना है? 3 into 10 है, आपका कितना? 30 है, सेम यहाँ पर 10 square नहीं, ओके, आपको पता है 10 square क्या होता है? 10 into 10 ही तो होता है, कुछ अलग चीज़ तो नहीं होती, 10 into 10 ही तो होता है, बताओ क्या logic follow हुआ है, यहाँ पर भी हुआ आपका multiply किस से? 10 से, यहाँ पर भी multiply हुआ है 10 से, मतलब यह जो पहला number है, उसमें से अगर आप 4 घटा देते हो, उसे multiply करोगे 10 से, तो आपको अपना answer मिल जाएगा, तो सेम उसमें बोला है 22 किस से related होगा? 22 minus 4 करोगी, कितना मिलेगा? 11 मिले complete करना इसे, देखते देखते, खुछ सोचने की जरुत है क्या? आपको पता है, सेम जो यहाँ पर triangle बन रहा है, वही यहाँ पर, क्या तो बोलो square complete हो जाएगा, या फिर इस triangle, यह सोचलों की चारों में ही यह आपके individual triangle बन रहे थे, तो बिलकुल आपका क्या बनेगा? यह चीज़ आपको दिखनी चाहिए, कहां दिखाई दे रही है, बताओ, A में यह extra line कहां से हो गई? गलत आ गया, सेम आपको पता है, B में कहीं पर भी दो जागे line तो खिची ही नहीं है, C बिलकुल आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है? सौरी, सौरी, C में बिलकुल आपको पता है, यह चीज़ दिखा, हाँ, यह देखो, C में बिलकुल यह चीज़ complete हो रही है, D में उसने क्या किया है, पहले एक छोटा यह जो आपका square complete हो है, उसे triangle की तरह बना दिया, तो इसलिए D बिलकुल आपका गलत जवाब होगा, ठीक है, तो C is the right answer, चलो, अगला सवाल, देखो, उसने बोला यह सीरीज को complete करो, complete करने में आपको क्या दिखाई दे रहा है, नंबर लगातार आपके बढ़ते होए, ठीक है, अब नंबर कैसे बढ़े, 12 है, यहाँ पर 24 हुआ है, इंटू 2 दिखाई दे रहा है, 24 है, 48 है, वापस डबल दिखा दे रहा है, इतनी बात directly पता चलिए, कि 2 गुना होता जा रहा है, बस symbol बदल रहे हैं, आपके minus, plus, minus, plus, आगे वाला symbol बिल्कुल आपका minus का होगा, ठीक है, तब से पहले minus का होगा, तो यह दोनों तो होगा है, cancel, उसके बाद आपको पता है, 96 का double, या तो unit दिख से कर लो, 6 unit दिख से भी कर सकते हो, और directly calculation से भी कर सकते हो, अगले सवाल से आते हैं, वापस उसने आप से बोला है, plus, minus को बदला गया है, multiplied, divide को बदला गया है, बताओ क्या answer आएगा, unit दिख सारी ही अलग है, तो और आसान हो जाता है, यह सवाल, आपको directly पता है, multiply की जगे आपका क्य आएगा, divide आएगा, 6 को divide कर दो 3 से, कितनी value मिलेगी, 2 मिलेगी, और 2 into करोगे 5, क्या मिलेगा, बिल्कुल आपको पता है, 10 मिलेगा, यह तो unit is it कर लो, 0 है, minus 4, और बिल्कुल plus 1, ठीक है, तो बिल्कुल क्या दिखाई देगा, आपको, यहाँ पर क्या था यह, 10 है, तो 10 minus 4 करोगे, बिल्कुल 6 मिलेगा, और 10 minus 4 करोगे, 6 मिलेगा, प्लस 1 करोगे, बिल्कुल आपको 7 मिलेगा, इस दो side answer, यह तो पढ़े आगे, चलो, again, mixed वाला question हो गया, alphabet number, position values आपको याद है, तेखते देखते बता दो, कि अच्छा, जे है, 10 है, 5 दिखाई दे रहा है, मतलब कि माइनस 5 हुआ, फटा-फटा आगया है, आपने देखा 17 है, बिल्कुल minus 5 करोगे, 12 मिलेगा, पहले आपको बिल्कुल क्या दिखाई दे रहा है, minus 5 दिख रहा है, तो आपको पता है, S की position value 19 होती है, minus 5 करोगे, क्या मिलेगा, बिल्कुल 14 मिलेगा, इस की position value है, M की position value है, यह कट गया, K भी कट गया, अब या तो अगला alphabet निकाल लो, या number निकाल लो, कोई फरक नहीं पड़ेगा, alphabet वापस निकालोगे तो आपको पता है, M 13 है, H कितना है, H बिल्कुल आपका 8 है, वापस minus 5 हुआ है, अगर आप जाते number की तरफ तो 12 है, 15 हुआ है, plus 3, 34 है, 37 हुआ है plus 3, तो सेम आपको पता है, 23 plus 3, 26 होता है, किसी से भी निकाल लोगे, तो काम बन जाएगा, ठीक है, इतना प्यार असा, असान सा सवाल है, अगले सवाल पर बढ़ते हैं, तो launchism का सवाल, concepts clear है, देखते ही बताओ, एक भी बस आपकी कार नहीं है, ठीक है, उसके बाद बोला ह एक भी कार आपकी ट्रक नहीं है, उसने आपसे पूछा क्या है, no car is bus, एक भी कार बस नहीं है, बिलकुल ये चीज़ सो उसने बताई है, कि कोई bus कार नहीं है, तो कार बस कैसे हो जाएगी, ठीक है, अगले सवाल पाए, no truck is car, बिलकुल ये चीज़ बोली थी, कोई कार ट्र नहीं है, कोई truck टी कार नहीं होगी, ये बाद भी सही हो गई, both follows, D is the right answer, अगला सवाल, colony का कोड आपको दे रखा है, interchange का कोड आपको दे रखा है, अब देखो, यहां से दो चीज़ें, अगर आप में सारे patterns कर रखे हैं, सबसे पहले देखो, examination में हो, कितना भी हो, पहले आ value की तरफ आप जैसे ही जाओगे, अगर थोड़ा सा आप यूज करोगे अपना presence of mind, तो आपको देखे हैं, ओकी position value तो 15 है, 15 plus 15 कितना हो गया, 30 हो गया, ये आपको पता है, 30 तो यहां से ही हो गया, उसके बाद plus 30 के बाद या तो 25 पे चले जाओ, 30, plus 25 कितना हो गया, 55 हो गय प्लस B करोगे, तो कितनी value मिलेगी, 30, plus 25 हो गया, 55, 55 के पाद आपको पता है, प्लस 12 कर दो, कितना हो गया, 67 हो गया, 67 plus 3, D की position value 70, और 70 plus 14, N की position value 84, प्लर यहां पर 48 दिख रहा है, तो चीज़े आएंगी इस टाहिम पे आपके मांद में, 84 है, हमारा sum, हमें दिखाई दे र गया है, यह भी एक logic आपको follow होता है, आएगा दिमाग, इंटर्चेंज पर ओगे फटापट, अगर add करोगे, आपको पता है, थोड़ा हम पास लीगर निक लिए कैसे करते है, अच्छा, 2 E दिख रहे है, हमें पता है, 10 हो गया, ठीक है, 10 के बाद आपको पता है, यह 18 है, 9 के टेबल में पता है, पहले आपका 10 हो गया, फिर आपको दिखाई दे रहे है, अच्छा, यह 9 है, और यह आपको बिल्कुल क्या दिखाई दे रहे है, 18 दिखाई दे रहे है, कितना हो गया, 27 हो गया, 27 के बाद आपको दिख रहे है, N की position value 14 होती है, T20 होता है, ठीक है, कि 45, 45 plus 1 हो गया आपका बिल्कुल 46, 46 plus 14, ठीक है, तो कितना हो गया, 60 और 60 plus G की position value 7 होती है, तो 67, ठीक है, जोड होगे कितना मिलेगा बताओ, 27 plus 10, 37, जोडने के बाद मिल रहा है, 7 to the 14, again 7 plus 3, 10, 104, अब इसको उल्टा करके तो बिल्कुल 88 नहीं मिलेगा, ठीक है, अब यह value बिल भी नहीं पहुंच पाओगे, क्योंकि आपको पता है, same, कितनी जगे अगर आप उपोजिट करोगे, value इसे cross करेंगे, तो हम, हमें यह पता चाहिए, यह logic तो हमारा follow नहीं हो रहा, next चीज क्या करो, हलका सा अगर आप देखोगे, जब interchange इतना बड़ा सा आपको word दिखाई दे रहा है, तो आप देखोगे, इसमें alphabet कितने है, कितने alphabet है, 3, 6, 9, 11 alphabet है, क्या value दिख रही है, 88 दिखाई दे रही है, 11 into कितना हुआ है, 8 हुआ है, same, अगर आप देखते, colony में कितने थे, 3 और 36, ठीक है, 6 दिखाई दे रहा है, बिल्कुल into 8 करोगे, तो आपको दिखाई देगा, 48, इसा logic फॉलो हुआ है, जितने alphabet है, उसे multiply किया है, किस से, 8 से, ठीक है, बताओ, mountain में कितने alphabet है, 3, 6, 8, और 8 को multiply किस से करोगे, बिल्कुल 8 से, 64 मिलेगा, ठीक है, बढ़ें आगे, देखो, H, F, L, I related है, O, M, S, P, पहली अप्रोच, इस तरह के सवालों में, position values, हम है, हमें दिखाई दे रही है, 15, कितना जोडा गया है, 7 जोडा गया है, तेम आपने देखा, अगर आपके K पे, 11 है, 18 दिखाई दे रहा है, प्लस 7 हुआ, 9 है, 16 दिखाई दे रहा है, प्लस 7 हुआ, 15 है, 22, again प्लस 7, 12 है, again प्लस 7 करोगे, 19, सीदा सीदा प्लस 7 की सीरी चल यह थोड़ा सा option की तरफ आ जाओ क्या तु लास्ट पे चले जाओ दो जगे एक दिख रहा है दो जगे यू दिख रहा है एंड की position value होती है आपकी 14 7 करोगे 21 इसकी position value है यू की position value है किसमें दिख रहा है यह दो हो गए आपके cancel और फ्रस्ट पाला निकाल लो पता है अलग-अलग है तो M की position value होती है आपकी ऍथें होती है इस सेवन करोगे इतना मिलेगा आपको बिल्कुल 19 मिल वेट टी मिलेगा 20 किस की position value होती है टी की position सब्सक्राइब यहां पर देखो अब यह चीज में आपको नहीं करके दे रही है आपनो जो बताओगे कि कंप्लेट सिस कोडिंग डी कोडिंग के अंसेप्ट पही कितने सब्सक्राइब तो आपका यहीं से बन जाता है यह बीसी आने चाहिए पोजिशन बड़े प्यार से होंगे ए आपका कितना वन है प्लस कितना दिखाई दे रहा है बिलकुल आपको प्लस फाइब दिख रहा है अगें 6 प्लस 5 11 11 प्लस 5 16 16 प्लस 5 21 21 होती है यू की पोजिशन वैल्यू शुरू बिलकुल यू से होगा और यहां से इससे जादे वह आप से कुछ नहीं है ठीक है चलो लिए आपका लास्ट कुशन इस सवाल आपके पूछे गए तो इस एक्जाम में टाइप आइप आइ हैं तो बिलकुल इक्षिट से आप से आप पढ़ सकते हैं I hope इस सेशन से आपको डेफिनिटी कुछ नहीं कुछ सीखने के लिए मिला होगा